नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्यामवीर सिंह और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Jaisalmer Ki Galiyan. दोस्तों, भारत के चंद्रयान-3 की सफलता हमारे दुश्मन देश किसी भी प्रकार से स्वीकार करने को तैयार ही नहीं है। कई तरह के सबूत मांग रहे हैं और दुश्मन स्वीकार कर भी कैसे सकते हैं, क्योंकि वो पढ़े लिखे तो है नहीं, उनको तकनीकी जानकारी है नहीं है। और भारत के नज़दीकी सबसे बड़े दुश्मन चाइना और पाकिस्तान हैं। पाकिस्तान तो तकनीक में काफ़ी आगे है और वो क्योंकि वर्ल्ड स्पेस सेंटर से जुड़ा हुआ है तो वहाँ से चांद से जो संकेत मिल रहे हैं तो चाइना को तो पता है कि भारत ने बहुत बड़ा कारनामा कर दिया है। रसिया, अमेरिका जो कि वर्ल्ड स्पेस सेंटर है, जहां चांद से या दुनिया से कहीं संकेत मिलते हैं, वो वर्ल्ड स्पेस सेंटर भी रिसीव करता है। बीच में आपने सुना होगा कि जब हमारा चंद्रयान अब किसी भी प्रकार से संपर्क नहीं हो पा रहा था तो वर्ल्ड स्पेस सेंटर के थ्रू भारत ने थोड़ी देर के लिए संपर्क किया था। तो दुनिया को तो पता है कि भारत चांद पर पहुंच चुका है। और पाकिस्तान जो दुश्मन देश है हमारा, वहाँ के बुद्धिजीवी तारीफ कर रहे हैं, वो समझते हैं कि भारत ने ये कारनामा किया है। वहाँ की पब्लिक भी तारीफ तारीफ पे तारीफ किए जा रही, मिठाइयाँ बांट रही है। लेकिन कुछ पाकिस्तानी कट्टरपंथी जैद हामिद जैसे, जो लाल टोपी के नाम से फेमस है, अभी भी भारत से सबूत मांग रहा है। किसी भी प्रकार से उसको विश्वास हो ही नहीं रहा है कि भारत ने इतना बड़ा कारनामा कर दिया है। पहले आप सुनते हैं कि वो भारत से किस प्रकार से चंद्रयान-3 के सबूत मांग रहा है, फिर हम आगे बात करेंगे क्या कुछ कह रहा है भारत के बारे में।
जी
अच्छा, पूरी दुनिया मुबारकबाद दे रही है भारत को कि वो चांद पे पहुंच गया। पाकिस्तान के अंदर भी आप सोशल मीडिया पे देखिए तो बहुत से लोग पाकिस्तान के बारे में ऐसी अजीब व गरीब बातें कर, कर रहे हैं जिससे दिल उदास ही होता है, बल्कि गुस्सा सा आता है मुझे तो।
जी करेक्ट।
आ, लेकिन आपने भी कोई मुबारकबाद नहीं दी भारत को <laughs> आ, कि भाई आप चांद पे पहुंच गए, मुबारक हो। एक साइंटिफिक एक अचीवमेंट तो है।
You see, मैं आमतौर पर ट्रॉलिंग नहीं करता, I am not a troll जो सोशल मीडिया पे करूँ, लेकिन इस दफ़ा भारत की मैंने की है <laughs> ठीक से।
ट्रोल तो हाँ ठीक। अच्छा अच्छा, मुबारकबाद दी है, क्या कहा आपने उनको?
रीज़न यू सी, उनकी उन, उनकी बेइज्जती की है, उनको रुसवा किया है।
रियली चांद पहुंचने पे रुसवा कर दिया आपने उनको?
See, the fact is that we are dealing with an enemy which is compulsive liars. ये जो अभिनंदन को एफ सिक्सटीन मार गिराने पर वीर चक्र दे सकते हैं और जिनकी पूरी इंडस्ट्री झूठ की जिनकी कायम है, बॉलीवुड से लेकर उनका नेशनल नैरेटिव तक सब कुछ झूठ पे मबनी है।
हम्म,
And you know it better than me कि किस तरह ये लोग बेशर्मी से झूठ बोलते हैं। ईस्ट पाकिस्तान में क्लेम करेंगे कि हमारा तो कोई किरदार ही नहीं था दहशतगर्दी करने में, वो सारी पाकिस्तान ने हिस्ट्री को इस तरह डिस्टॉर्ट करते हैं और इस बेशर्मी से, because they feel कि they have a powerful media so they can get away with that.
तो आप कहेंगे कि मिशन कोई कामयाब नहीं हुआ?
So कोई मेरे पास एविडेंस नहीं है कि ये मिशन कामयाब हुआ है, मेरे पास कोई सबूत नहीं है। इन्होंने जो एविडेंस पेश की है that is animated computer graphics, C G I, A I generated. और सिर्फ मैं ही नहीं, पूरी दुनिया में लोग इनका मजाक बना रहे हैं। नासा ने या किसी और स्पेस एजेंसी ने कंफर्म नहीं किया है कि जो इन्होंने लैंडिंग की है ये कंफर्म लैंडिंग है। जो इन्होंने ऑफिशियली प्रेजेंट किया है इट्स एक्चुअली कॉमिकल। वो वीडियो गेम्स में से निकाल के क्लिप्स हैं जो इन्होंने दिखाए, और जो इनके चेहरे थे जब ये सो कॉल्ड सेलिब्रेट कर रहे थे, you could see के दे फेक्स।
लेकिन कुछ हमारे नाज़रीन ज़ैद साहब ये कहेंगे कि ज़ैद साहब तो बस अब मुखालिफत बराए मुखालिफत कर रहे हैं।
मुझे एविडेंस दे ये।
और
और दूसरी बात ये कि फॉर एग्जांपल चले वन इन अ मिलियन हम मान लेते हैं कि चांद पे पहुंच गए, क्या उखाड़ लेंगे, क्या कर लेंगे। अस्सी करोड़ लोगों को इनके टॉयलेट मयस्सर नहीं है, पूरा मुल्क डिसइंटीग्रेट हो रहा है सिविल वॉर में, एथनिक राइफ में। मणिपुर की हालत देखिए, हिंदू और क्रिश्चियंस की, मुसलमानों की ज़िंदगी देखिए, कश्मीर में मुसलमानों की हालत देखिए। इंडिया इससे पहले कभी डिसइंटीग्रेटेड नहीं था। Millions of Hindus, educated and wealthy Indians are leaving nationality of India and they are going to Western countries because इस वक्त इंडिया इतना रेडिकल हो चुका है कि इसमें कोई नॉर्मल हिंदू भी नहीं रह सकता है। सो, अब अगर ये चांद पर पहुंच भी गए, इन्होंने अपना रोवर उतार भी दिया उसमें जाके, तो क्या कर लेंगे उसके बाद? इनके पूरी दुनिया के अमन के लिए, भारत में अमन के लिए, भारत की भारत में तरक्की और डेवलपमेंट के लिए ये अस्सी करोड़ भूखे नंगों को जो रेल की पटरी पर बैठकर पूप करते हैं रोज़ सुबह, उनको बाथरूम मिल जाएगा। सो इट्स नॉट समथिंग.
नहीं, लेकिन यही अगर पाकिस्तान करता तो आप उसको बहुत अप्रिशिएट करते कि जी पाकिस्तान ने क्या ज़बरदस्त कारनामा अंजाम दे दिया। हमारे यहाँ भी तो गुर्बत है, सब कुछ है।
टेक्नोलॉजी में टेक्नोलॉजी में इंडियंस हमसे बहुत आगे हैं, ये फैक्चुअल मैटर है।
ठीक,
उन्होंने अपनी, क्योंकि हमारी टेक्नोलॉजी को जो प्राइवेट इंडस्ट्री थी उसको ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नेशनलाइज करके तबाह कर दिया था, वरना पाकिस्तान ने नाइनटीन सिक्सटी टू में रॉकेट भेजा था खला में। हम we are the first country in Asia to send a rocket into space.
Even we were ahead of China,
We were ahead of China. South Korea और चाइना पाकिस्तान में आके बटाला इंजीनियरिंग लाहौर में जाके देखा करते थे कि इंडस्ट्री कैसे लगाई जाती है। आप जर्मनी को कर्जे दे रहे थे, पाकिस्तान वॉज एन इंडस्ट्री।
लेकिन हम माजी में तो अब नहीं रह सकते ना
वही अर्ज कर रहे हैं बात आपको, वी एक्सेप्ट दिस कि इंडिया इज हायर, इसकी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हमसे ज़्यादा है, वो एक सौ पचास अरब डॉलर की सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करते हैं, उनका स्पेस मिशन हमसे बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, वो सैटेलाइट्स लॉन्च करते हैं, ये सब ठीक है। लेकिन क्या वो चांद पर लैंड किए हैं? अभी मुझे इस पर डाउट है। In fact I think they are lying out of their teeth. ये सिर्फ दुनिया के बड़े मुल्कों में जी ट्वेंटी में, जी सेवन में अपना स्टैचू बड़ा करने के लिए एक डिसइंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। और in fact this going to blow up on their face because मजाक इनका बनेगा, क्योंकि ये एफ सिक्सटीन मार के गिराते हैं, दुनिया में किसी ने एक्नॉलेज नहीं किया। इवन अमेरिकन ने भी कहा कि यार एफ सिक्सटीन तो पूरे पाकिस्तान के पास, इन्होंने वीर चक्कर दे दिया।
पूरे।
मतलब the level of deception they create is in is actually hilarious.
Hmm hmm
So moon landing is also hilarious stunt, I very strongly believe.
अच्छा चलिए, अच्छा बात नहीं, अच्छा चलिए।
So मैं इस पर ट्रॉलिंग जरूर करूंगा, उनको मुबारकबाद डेफिनेटली नहीं दूंगा।
तो दोस्तों, वास्तव में हंसी आती है इनकी बुद्धि पर, कारण कि ये रियल और वीडियो गेम में फ़र्क ही नहीं समझते, क्योंकि ये ज़िंदगी भर वीडियो गेम में उलझे रहे हैं, उससे आगे बढ़ ही नहीं सकते। इनको तकनीकी जानकारी बिल्कुल नहीं है। कई देश ये कह रहे थे कि भारत में बहुत गरीबी है, भारत में टॉयलेट नहीं है और भारत उस पर ध्यान दे, इतने बड़े मिशन क्यों कर रहा है। मैं आज दुनिया को बताना चाहता हूँ कि भारत से अपनी सभ्यता की तुलना मत करो। भारत साढ़े पाँच हज़ार साल पहले जो तो सबूत है मैं आपके सामने में दे सकता हूँ, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, इतने बड़े-बड़े घर, इतने बड़े-बड़े स्नानागार, गलियाँ, टॉयलेट, सब कुछ वहाँ पे बने हुए हैं। देख लो, साढ़े पाँच हज़ार साल पहले, ये तो सबूत है। लेकिन हमारे शास्त्रों में वर्णन है, वो पढ़ोगे तो तुम्हारी आंखें फटी रह जाएंगी। जो मिसाइलें, परमाणु बम, हवाई जहाज आज इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब महाभारत में हम पहले इस्तेमाल कर चुके हैं। रामायण का ऐसा माना जाता है कि पचास हज़ार साल पहले उस समय भी विमान थे, उस समय भी हमारे पास में ऐसी ऐसी मिसाइलें थी, परमाणु हथियार जैसे हमारे पास हथियार, उससे भी खतरनाक हथियार हुआ करते थे। जो भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र का नाम सुना होगा आपने, कितना ख़तरनाक हथियार है। किसी का नाम लेके और उसको छोड़ दो और वो कहीं भी चले जाए दुनिया के कोने में, वो उसको उसका सर काट के ही छोड़ता था। आज की मिसाइलें कुछ जीपीएस से चलती हैं, तो हमारा जीपीएस सिस्टम पहले से हमारे भारत में था। और भी एक खाटू श्याम जी का नाम सुना होगा, जो बब्बरवान के नाम से जाना जाता है। आपको पता होगा कि महाभारत के समय भगवान कृष्ण ने इसका सर दान में मांग लिया था, नहीं तो महाभारत का रिजल्ट कुछ और होता। कारण आपको पता होगा, क्योंकि उसके पास कुछ ऐसी तकनीक थी कि वो चाहे तो दुनिया को तीन बाणों से ख़त्म कर सकता था। आदमी कहीं भी छुप जाए ज़मीन के अंदर, लेकिन वो ढूंढ ही लेता था। ऐसी हमारी तकनीक थी हमारे पास। और दुनिया हमसे कह रही है कि हमारे पास टॉयलेट नहीं है। अरे पाकिस्तानियों, आपके पास तो खाने को अन्न नहीं है, क्या करोगे टॉयलेट का? तुम्हारे पास टॉयलेट भी होगे तो क्या उसका यूज क्या करोगे? हैं, तीन तीन चार चार दिन में तो तुम वहाँ पे क्या कहें उसको, हम मेरे तो शब्द भी नहीं है, जाते हो निपटने जाते हो, टॉयलेट का क्या काम है तुम्हारे? हैं, अन्न ही नहीं खाओगे तो निपटने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी ना। भारत साढ़े पाँच हज़ार पचास हज़ार साल पहले हमारी जो सभ्यता थी, तुम उस समय ठीक से चलना नहीं जानते थे, तुम एक कबीलों के रूप में रहते थे। आज भी तुम कुछ साल पहले अगर तेल नहीं निकलता ना पश्चिम एशिया में, तो आज भी कबीलों के रूप में जी रहे होते। और आज भी तुम्हारी हरकतें हैं ना, वो किसी कबीला या जाहिल गमारों से कम नहीं है।
अरे पाकिस्तान में तो क्या कुछ नहीं हो रहा है, आप देखिए जा कर के वहाँ पर, मतलब खाने को नहीं है। आज भी वो चांद पे तो कल्पना कैसे कर सकते हैं। वहाँ पर परिवहन का साधन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, वो गधे के रूप में हो रहा है। गधे को सामान ढोने के काम में लाया जा रहा है। मतलब जो कभी भारत में तो कभी इस्तेमाल ही नहीं हुआ इसका, भारत में तो घोड़े वगैरह ये इस्तेमाल हाथी होते थे सामान ढोने के लिए, लेकिन गधों का कभी इस्तेमाल नहीं हुआ। लेकिन ये जाहिल आज भी गधों की सवारी कर रहे हैं, आने जाने के लिए गधों का इस्तेमाल कर रहे हैं। कई लोग तो गधों की मीट भी खा रहे हैं और इनकी हरकतें ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं कि हम उसको बयां भी नहीं कर सकते दोस्तों। तो ये हमसे सबूत मांग रहे हैं चंद्रयान-3 के पहुंचने पर। ये जाहिल गंवारों को हमें किसी को सबूत देने की ज़रूरत नहीं है। हमारा भारत अभी तो अगले सितंबर में फर्स्ट वीक में हम जा रहे हैं अपने सूर्य पे आदित्य वन के माध्यम से। इसके बाद हमारे कई मिशन शुक्र पे भी जा रहे हैं, गगनयान हमारे स्पेस में हमारे एस्ट्रोनॉट जा रहे हैं, और भी हमारे कई मिशन हैं। और फ्यूचर में हम बहुत जल्दी चांद पे बस्तियां बसाने का प्लान है। भारत एक स्पेस स्टेशन भी बनाने का प्लान कर रहा है। तो भारत का मिशन इतना बड़ा है कि आज दुनिया भारत की तरफ देख रही है, वो भारत से कोलैबोरेशन करना चाहती है। चाइना ने कहा है कि हमारे साथ मिलकर काम कर लो, नासा के साथ कोलैबोरेशन हो चुका है, यानी भारत नासा के साथ मिलकर के काम कर रहा है। जर्मनी, इंग्लैंड, कई देशों के ऑफर आ रहे हैं, क्योंकि भारत इतने सस्ते मिशन कोई दुनिया का कोई दूसरा देश कर नहीं सकता। ये हमारे वैज्ञानिकों का कमाल है कि आज दुनिया भारत की तरफ देख रही है। भारत ऐसे ही तरक्की करते दुनिया जलती रहे, हमारे दुश्मन जल के खुद ही राख हो जाए, हमें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ।